अक्कन गुड़ा एक ऐसा गाउ है जहां ढोल नगारों की सुरीली धुनों से दिल को सुकून देने वाले वाद्य यंत्रों की गूज सुनाई दीती है अक्कन गुड़ा आंधर प्रदेश के श्रीका कुलम जिले में सीठम पीटा जंगल में स्थित है जिसे सावरा जन्जाती का घर कहा जाता है सावरा का मतलब उन लोगों से हैं जो पहाडों पर रहते हैं इसी से पता चलता है कि इस जन्जाती का जंगलों और पहाडों से कितना गहरा नाता है एतिहासिक रूप से सावरा वनवासी थे मतलब जंगलों में रहने वाली लोग लेकिन हाल के दिनों में इन्होंने खुद को प्रमुक तोर पर खेती बाड़ी से जुड़े कामों में धाल लिया है 2011 की जन गणना के अनुसार आंध्रप्रदेश में सावरा जनजाती की आबादी 1,49,424 है जिनका भारत की आदिवासी विरासत में एक एहम स्थान है इस दोरान कई तरह के इंस्ट्रुमेंट इस्तेमाल होते हैं जैसे कडिंग, तुडुम, छोटी आकार का ड्रम, टेरेट पेले, एक प्रकार का बाजा, गंगादम, पीतल का जाज, और के दाहा या घंटी पोरुष और महिलाएं दोनों ही पाइल और हार जैसे आभूशन पहनते हैं इन्होंने मृत्य के एक खास रूप को सनरक्षित किया हुआ है जिसे तोंग सेंग या सावरा कहते हैं, इसमें महिलाएं चमकदार साडिया पहनती है जबकि पुरुष उनके साथ डान्स करते हुए सफेद रंके कपड़े और पगड़ी पहनते हैं साथ ही वाध्ये यंत्र बजाते हैं सावरा जन्जाती के लोग ज्यादातर आंत्र प्रदेश और ओडिशा में रहते हैं और इन्हें अलग-अलग नामों से जाना जाता है जैसे सोरा, सोरा, सावरा और सबारा सावरा जन्जाती है समुदाय का भाती पौरानिक कथाओं में भी जिक्र किया गया है शादी और अन्य शुब समारों के दौरान प्रथा के तौर पर ये डांस किया जाता है हाला कि समारों के अवसर के आधार पर तौंग सेंग के पांच अलग-अलग रूप है जैसे जम्बो तौंग सेंग को समुदाय में किसी की मौत होने पर उसकी आत्मा की शान्ती के लिए किया जाता है जुदो देब तौंग सेंग मनुरंजन के लिए करते हैं अबदुर तौंग सेंग को फसल काटने के बाद किया जाता है गवारिन तौंग सेंग पूरवजों को सम्मान देने के लिए अगम तेवहार के दौरान किया जाता है इसे शादी समारों के दौरान किया जाता है आपन सादी समारों के दौरान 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 पार फ्रह चेह और हां सेलिष औरो जह सो जहाता है कि अिजो आ Inspector बारन रेसे कामना सब्सक पिंगी तो दरत कि अऩै्मान शेत्रार बार प्रह लाहत लाचन चाही हो जब कर दो तुदुमा नयमले, बर पनेयर नयमले, कुनंबरी आतों सें आतों लाय. चुकि इस डान्स को कदमों को थिरकते हुए किया जाता है, इसलिए इसमें ले के साथ ही प्राकृतिक उज्जा खुद बखुद आ जाती है. सावरा लोग फुर्ति के साथ अपने कदमों से डान्स करते हुए प्रकृति से तूफे में मिले उपहारों का जश्न मनाते हैं. धोल की सुरीली धुनों में मंत्र मुब्धोकर पुरुशर महिलाए जैसे डान्स टेप करते हैं. उससे लगता है कि मानों इनके शरीर के साथ साथ आत्मा भी जूम रही हो. सावरा समुदाय का ये डान्स उनकी संस्किती में कला की अभिव्यक्ति की जीवन रूप बन गया है. और प्रकृती के साथ उनके जुडाव का प्रतीक है. कर दो आत्मा गुडाव का ये लिजू ऑान्स उंस्की की जचते हैं. झाल को का ये जूम रही हो. क्या हो. मुशन बना गजाव का बन énerर आत्मा उनके पना प्रते हैं. मुशन बना उनके जूम के शूम. कर दो